नागपुर क्राइम ब्रांच ने कार्रवाई करते हुए बड़े पैमाने पर सुपारी जब्त कर सुपारी गोदाम को सील कर दिया है। पुलिस को दिल्ली से प्रतिबंधित सुपारी का ट्रक नागपुर आने का पता चला। इसके आधार पर क्राइम ब्रांच के डीसीपी चिन्मय पंडित की अगुवाई में यूनिट थ्री के लकड़गंज के ट्रांसपोर्ट प्लाजा परिसर में दबिश दी गई। पुलिस ने दिल्ली से आए ट्रक को रोका, उसमें सुपारी की 350 बोरियां होने का पता चला है। चालक ने पूछताछ क्राइम ब्रांच ने प्रतिबंधित सुपारी के संदेह में लकड़गंज के ट्रांसपोर्ट प्लाजा परिसर में छापा मारकर बड़े पैमाने पर सुपारी बरामद की है।
गुरुवार को दोपहर हुई कार्रवाई में से ट्रक मऊ रानीपुर ट्रांसपोर्ट के अनूप नगरिया का होने का बताया। पुलिस ने नगरिया को तलब किया। उन्होंने दस्तावेज दिखाते हुए सुपारी दिल्ली से आने का बताया। इसी कार्रवाई के दौरान पुलिस को राजेश पाहुजा नामक व्यापारी के गोदाम पर भी प्रतिबंधित सुपारी होने का पता चला। पुलिस को गोदाम की जांच करने पर सुपारी की 120 बोरियां मिली। पुलिस के अन्य स्थानों पर दबिश देने की आशंका से कापसी खुर्द के बियर बार के पास स्थित दो गोदाम से करीब एक करोड़ की सुपारी सुरक्षित जगह पर पहुंचा दी गई। इसी बीच क्राइम ब्रांच ने एफडीए को कार्रवाई की सूचना दी। एफडीए दल ने नगरिया तथा पाहुजा के गोदाम से मिली सुपारी की जांच की और गोदाम को सील करने की प्रक्रिया शुरू की। इस कार्रवाई से व्यापारी में दहशत का माहौल है, जबकि अचानक हुई इस कार्रवाई की चर्चा गुरुवार दिन भर रही।